हेलो एवरीवन इस वीडियो में हम डिजिटल पुस्तकालय की आवश्यकता के बारे में बात करेंगे कि वर्तमान में डिजिटल पुस्तकालय की आवश्यकता क्यों है, नीड ऑफ डिजिटल लाइब्रेरी। वर्तमान जो परिदृश्य है, इस परिदृश्य में डिजिटल पुस्तकालय की आवश्यकता क्यों है? जो जिस प्रकार के, जिस प्रकार से सूचना तकनीकी का जो विकास हुआ है और इस प्रौद्योगिकी का विकास हुआ है, उसी प्रकार, उसी के साथ साथ लोगों की आवश्यकताओं के मायने भी बदले हैं। लोगों ने अपनी जो रिक्वायरमेंट्स है उनके तरीके भी बदल दिए हैं। आज व्यक्ति समय की बचत चाहता है, कम खर्च चाहता है और अपनी जो सूचना है वो ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन चाहता है। तो ऐसी स्थिति में डिजिटल पुस्तकालयों का प्रादुर्भाव हुआ, डिजिटल पुस्तकालय बनकर तैयार हुए। डिजिटल पुस्तकालय की आवश्यकता है वो बेसिकली तीन बातों पर केंद्रित रहती है। इसकी जो तीन मुख्य जो विशेषताएँ हैं उन आधार पर डिजिटल पुस्तकालय की आवश्यकता वर्तमान में महसूस होती है, डिजिटल पुस्तकालय को उपयोग किया जाता है। सबसे पहली है सूचना प्रदान करने एवं सूचना तक अभिगम के माध्यम के रूप में इंटरनेट तथा वेब तकनीकों का प्रादुर्भाव हुआ। यानी सूचना अभिगम के माध्यम के रूप में इंटरनेट का आविष्कार और वेब टेक्नोलॉजीज, यानी जो डब्ल्यू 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 का आविष्कार हुआ था, टिम बर्नर्स ली ने इसका जब आविष्कार किया था नब्बे के दशक में, तब से इस क्षेत्र में क्रांति आई है। डब्ल्यू डब्ल्यू के आविष्कार ने सूचना को एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रदान किया है जो एक विस्फोटक अथाह सूचना भंडार में से अपनी जो आवश्यकता है जिस सूचना की, उस सूचना को सामान्य वे में प्राप्त कर सकता है और बिल्कुल ही यूज़र फ्रेंडली प्राप्त कर सकते हैं। उसके लिए कोई प्रशिक्षण की आवश्यकता नहीं होती है। जैसे कि आज हम इंटरनेट एक्सप्लोरर या गूगल या किसी और जो प्लेटफॉर्म है, जो ब्राउज़र है, उन पर किसी भी सूचना को खोजने की कोशिश करते हैं तो वो आसानी से हमें उपलब्ध हो जाती है। उसकी खोज सामान्य होती है, कोई भी व्यक्ति खोज कर सकता है। और वर्तमान में तो जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसके आधार पर हम इंफॉर्मेशन को बोल कर भी सूचना प्राप्त कर सकते हैं। जो डब्ल्यू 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 का आविष्कार हुआ था वो इतना मॉडिफाई हो गया वर्तमान में, इतना परिष्कृत हो गया कि सूचना को किसी भी प्रकार से हमें उपलब्ध करवा सकता है। उच्च तकनीक उच्च विकसित तथा असाधारण सरल अथवा अंतर्ज्ञान इनिशिएटिव उपयोगिता अंतर संचालन यानी तमाम उपलब्ध मंचों तक तुरंत ले जाने वाले विभिन्न जो खोजी नेटवर्क हैं उनकी उपलब्धता। यानी जो भी ब्राउज़र्स हैं, सूचना को खोजने के जो ब्राउज़र्स हैं, उनकी उपलब्धता ने भी डिजिटल पुस्तकालय की तरफ लोगों को आकर्षित किया है। आज वर्तमान में जो लोग जिस प्रकार से यूज़र्स सूचना को चाहते हैं वह उसको सरल बनाया है। और जो डब्ल्यू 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 है, इसने भी सूचना को एक श्रृंखला प्रदान की है। सूचना को किसी न किसी क्रम में जमा कर उसको यूज़र पुनर्प्राप्ति योग्य बनाया है और एक किसी भी माध्यम से हम सूचना को जो विश्व में कहीं पर भी है उस सूचना को हम प्राप्त कर सकते हैं। हालाँकि सूचना की जो बहाव होता है वो बहुत अधिक होता है एक परंपरागत पुस्तकालय की तुलना में। वहाँ पर एक आपको लिमिटेड और फिक्स्ड सूचना मिलती है, जबकि जो इंटरनेट के माध्यम से जो इन्फॉर्मेशन मिलती है वो काफ़ी बही हुई सूचना, अधिक सूचना होती है और उसकी ऑथेंटिसिटी या फिर उसकी जो प्रासंगिकता कितनी है वो एक अलग बात है। अदरवाइज़ सूचना, हाँ, कोई भी सूचना हम एक श्रृंखलाबद्ध तरीके से इंटरनेट के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं। तीसरी बात, निरंतर बढ़ती हुई जो कीमत है विभिन्न पत्रिकाओं की या डॉक्यूमेंट्स की या जो इन्फॉर्मेशंस है उनकी, तो उस बढ़ती हुई कीमत के कारण वर्तमान में डिजिटल पुस्तकालय या डिजिटल संसाधनों का उपयोग अधिकतम किया जा रहा है। क्यों? बहुसंख्यक विषय विवरणों को भंडारित कर सकने वाली ऑनलाइन भंडारण भंडारण प्रौद्योगिकी की दिशा में जो विकास हुआ है, इस विकास के कारण जो कीमतें हैं वो कीमतें जो पारंपरिक तरीका है उसकी तुलना में कम होती है। तो ये तीन मुख्य कारण है। इन कारणों से ही डिजिटल पुस्तकालय की आवश्यकता महसूस होती है। डिजिटल पुस्तकालय क्यों होने चाहिए, वो इन तीन बातों के कारण होने चाहिए। अब डिजिटल पुस्तकालय समय एवं दूरी की जो पारंपरिक सीमा है उससे ऊपर उठकर सहभागिता, कोऑपरेटिव सिस्टम पर जो मल्टी डायमेंशनल जो संसाधन है, जो इंफॉर्मेशंस है, वहाँ तक हमें अभिगम प्रदान करती है।
पारंपरिक सीमाओं से ऊपर उठकर सहभाग सहभागिता के आधार पर मल्टी मल्टी डायमेंशनल बहुआयामी संसाधनों तक हमारा अभिगम प्रदान करते हैं डिजिटल पुस्तकालय। यह व्यवस्था पारंपरिक पुस्तकालयों में नहीं होती है। वहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन या सूचना प्राप्त करने का एक दायरा होता है, उस दायरे से बाहर हम सूचनाओं को प्राप्त नहीं कर सकते हैं। अपना फिज़िकल अपीयरेंस वहाँ पर होना होता है, जबकि डिजिटल पुस्तकालयों में आप कहीं भी दूरस्थ स्थान पर बैठे हुए सूचना को प्राप्त कर सकते हो, किसी भी प्रकार की सूचना को प्राप्त कर सकते हैं और एक ग्लोबल विलेज के रूप में पूरे विश्व को प्रदर्शित करती है। डिजिटल पुस्तकालय हम किसी भी देश की सूचना, कहीं की भी सूचना कहीं पर भी प्राप्त कर सकते हैं। यह उल्लेखनीय एवं अनुपम सुधार लाकर पुस्तकालय सेवाओं को मूल्य संवर्धन प्रदान करता है। वैल्यू एडेड जो सेवा कह सकते हैं, वह सेवा ये सब तकनीकों के कारण प्राप्त होती है। साथ ही साथ पारंपरिक समस्याओं के लिए भी व्यावहारिक हल प्रदान करता है। पारंपरिक समय समस्या यानी जो पारंपरिक पुस्तकालय हैं, उन पुस्तकालय की समस्या है, उनका भी एक व्यावहारिक हल प्रदान करता है। इस कारण से डिजिटल पुस्तकालय की आवश्यकता है। परिष्कृत सूचना सूचना प्राप्ति तथा प्रलेख प्रदायन की जो उन्नत क्षमताएँ डिजिटल पुस्तकालय की व्यापक तथा चौंकाने वाली शक्ति है। पुनर्प्राप्ति यानी सूचना को पुनर्प्राप्त करना, परिष्कृत सूचना, डॉक्यूमेंट डिलीवरी की जो सेवाएँ हैं और व्यापक सेवाएँ हैं, ये पारंपरिक पुस्तकालय से डिजिटल पुस्तकालय को अलग करती है और यही इसकी शक्ति है। इसके अलावा डिजिटल सूचना के सृजन, भंडारण, आदान प्रदान तथा संप्रेषण की उल्लेखनीय रूप में कम कीमत ने डिजिटल पुस्तकालय को विश्व विश्वव्यापी स्तर पर आवश्यक प्रोत्साहन प्रदान किया है। डिजिटाइजेशन की अनेक वृहद योजनाएँ पुराने भुरभुरे हो चुके तथा क्षरित हो रहे विद्वता के बहुत ही मूल्यवान प्रलेखों के संरक्षण एवं सुरक्षात्मक रक्षण की ओर भी लक्षित है। अब पारंपरिक पुस्तकालय के डॉक्यूमेंट है, वहाँ पर प्रत्येक डॉक्यूमेंट की एक उम्र होती है, उसकी एक एज लिमिटेशन होती है। धीरे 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 उनका क्षरण होता जाता है, पुराने होते जाते हैं और बुरे हो जाते हैं। ऐसी स्थिति में जब उनका डिजिटल प्रिजर्वेशन या उनका डिजिटल रूप में संरक्षण किया जाता है तो उस क्षेत्र में जो मूल्यवान प्रलेख होते हैं या जो रेयर प्रलेख होते हैं उनको आसानी से संरक्षित किया जा सकता है, उनका बार बार अध्ययन किया जा सकता है। तो यह भी इसी कारण से भी एक डिजिटल पुस्तकालय जो वर्तमान समय में एक प्रमुख आवश्यकता के रूप में, एक आवश्यक संस्थान के रूप में उभरा है। अब डिजिटल पुस्तकालय डिजिटल विषय विवरण को अत्यधिक अभिगम प्रदान करते हैं। मैक्सिमम जो सब्जेक्ट डिस्क्रिप्शंस हैं उनको अधिकतम अभिगम प्रदान करता है और दूरस्थ स्थितियों से व्यवस्थित किए जा सकते हैं तथा अध्ययन एवं अध्यापन के वातावरण को समृद्ध बना बनाया जा सकता है। यानी जो पुस्तकालय का सर्वर होता है उस सर्वर से उनको उन जो विषय विवरण है उनको व्यवस्थित किया जा सकते हैं, उनको एडिट किए जा सकते हैं, उनको जोड़े जा सकते हैं और अध्ययन और अध्यापन का जो वातावरण है उसको समृद्ध बनाया जा सकता है। यानी एक जगह से आप अपने डॉक्यूमेंट को एडिट कर सकते हैं और वो एडिशन है वो कहीं भी दूरस्थ बैठे पाठक उसका उपयोग कर सकते हैं। और ये व्यवस्थाएँ एक पारंपरिक पारंपरिक पुस्तकालय में उपलब्ध नहीं होती है। इस कारण डिजिटल पुस्तकालय की आवश्यकता बढ़ती है। डिजिटल पुस्तकालय पद्धतियों तक अनेक प्रकार के उपयोक्ताओं द्वारा एक साथ एक एक साथ तथा प्रलेखों की लगातार उपलब्धता की गारंटी के साथ अभिगम प्राप्त किया जा सकता है। अब डिजिटल पुस्तकालय के द्वारा एक साथ अनेक प्रलेखों को किसी भी समय हम प्राप्त कर सकते हैं, जबकि पारंपरिक पुस्तकालय की ये सभी सीमाएँ होती है। तो इस कारण से डिजिटल पुस्तकालय वर्तमान की आवश्यकता बन गया है। डिजिटल पुस्तकालय क्रियान्वयन पारंपरिक तरीके से शेल्फ पर भंडारित पुस्तकों तथा पत्रिकाओं की तुलना में ज़मीनी स्थान की ज़रूरत को नाटकीय ढंग से कम कर देता है। और जिस प्रकार से जो पारंपरिक पुस्तकालयों के लिए जो प्रलेखों को रखने के लिए जो शेल्व्स की और जो जगह की आवश्यकता होती है, उसको भी डिजिटल पुस्तकालय बिल्कुल उस समस्या को समाप्त कर देता है। विभिन्न सूचनाएँ एक कंप्यूटर में, एक इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में समाहित हो जाती है, जबकि वही सूचना अगर आप फिज़िकल रूप में रखो तो उसके लिए कितने ही स्थान की आवश्यकता होती है। तो इस कारण से डिजिटल पुस्तकालय की आवश्यकता महसूस हुई। धन्यवाद।